हेलो दोस्तों, कैसे हो? बड़ों को नमस्कार, बड़े बुजुर्गों को प्रणाम। दोस्तों सुबह का टाइम है और दोस्तों आज क्रिसमस है तो आप लोगों को मैरी क्रिसमस। और दोस्तों ये देखिए निश्चल उठ गया है। निश्चल की तो सर्दी जुकाम फीवर तो ठीक हो गया है, लेकिन दोस्तों इसको हल्का हल्का खांसी हो गया है, लेकिन अब ठीक है, पहले से तबीयत इसकी ठीक है, कल से अच्छी है तबीयत। तो दोस्तों आज तो क्रिसमस है, लेकिन इस बार क्रिसमस हम लोग नहीं मना सकते। दोस्तों गांव में जो मेरे चचेरे दादाजी थे उनका स्वर्गवास हो गया, वो अस्सी साल के थे और मुखिया भी थे गांव के। तो अभी पापा ने फोन किया था कल रात में ही कि उनका स्वर्गवास हो गया। तो दोस्तों अब हम लोग जब तक उनकी तेरहवीं नहीं होती तब तक कोई भी फेस्टिवल नहीं मना सकते हैं, तो क्रिसमस भी नहीं मना सकते। अब दोस्तों निश्चल तो पहले बहुत सोचा था कि पापा क्रिसमस मनाएंगे, लेकिन मैंने बोल दिया निश्चल को कि बेटा ऐसे ऐसे ना गांव में जो दादाजी का ना वो हो गया, स्वर्गवास हो गया, तो अगले साल अब मनेगा क्रिसमस। तो दोस्तों सुबह का खाना बन रहा है और सुबह के खाने में थोड़ा सा चावल और थोड़े से घर में छोले थे तो छोले बना रही है सालू। तो ये बोल रही थी मेरे को कि आप नहीं बनाओगे खाना, खाना मैं बनाऊंगी। तो मैंने बोला ठीक है तू बना ले खाना। दोस्तों ऐसे तो मैं क्रिसमस पे आ, केक भी बनाता हूँ और क्या बोलते हैं खीर पूरी ये सब बनाते हैं, लेकिन इस बार नहीं बना सकते ये खाना। अब दोस्तों अब अगले साल बनाएंगे ये खाना, क्योंकि दोस्तों मेरे को केक बनाना भी आता है सच में। और दोस्तों ये देखिए निश्चल धूप में आया हुआ है छत पे खेलने के लिए। तो दोस्तों ये लूडो खेल रहा है और साथ में अपना क्यूब भी लेके आया हुआ है। और दोस्तों इसके दोस्त नहीं आए हैं आज खेलने के लिए छत पे, तो ये बोल रहा है कि पापा वो नहीं आए, क्यों नहीं आए, कल आएंगे क्या? मैं बोला हाँ बेटा कल आएंगे, वो शायद क्रिसमस मनाने के लिए गए हुए हैं बाहर घूमने के लिए। दोस्तों ये निश्चल छत पे खेल रहा है। तो दोस्तों हम लोगों को यहाँ पे एक घंटा हो गया धूप में बैठे बैठे। तो दोस्तों निश्चल बोल रहा है पापा अब घर चलो, क्योंकि दोस्तों आज धूप भी बहुत अच्छी निकली है, बहुत ही अच्छा दोस्तों। तो अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं। निश्चल को दोस्तों थोड़ा सा सर्दी जुकाम अभी है ही। और दोस्तों ये देखिए निश्चल ऊपर से आ गया है और दोस्तों ये दूसरा कपड़ा पहन लिया है जो इसका फेवरेट कपड़ा है ये। और दोस्तों ये लेकिन थोड़ा सा सैड है क्योंकि इसके दोस्त नहीं आए थे ना ऊपर में, क्योंकि दोस्तों इसके जो दोस्त है फ्रेंड है वो सब गए क्रिसमस मनाने के लिए बाहर घूमने के लिए। तो मेरे को बोल रहा था पापा कोई नहीं आया मेरा फ्रेंड। मैं बोला बेटा कोई बात नहीं तू मिल लियो। दोस्तों ये भी जाता आज घूमने के लिए, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, नहीं जा सकते हम लोग कहीं घूमने के लिए, तो घर में ही है। और दोस्तों ये देखिए निश्चल और सालू लूडो खेल रहे हैं। तो अभी शाम का टाइम है तो निश्चल अपनी मम्मी के साथ लूडो खेल रहा है। और ये देखिए दोस्तों इसको लूडो खेलना बहुत ही पसंद है। कभी भी खाली टाइम मिलता है ना तो बोलता है कि मम्मी लूडो खेलो मेरे साथ, या पापा मेरे साथ लूडो खेलो। निश्चल क्या बात है, तू जीत रहा है लूडो में?
बस उसको एक रन चाहिए सेंचुरी बनाने के लिए।
तो कौन सा गेम गेम खेल रहा है? क्रिकेट का?
क्रिकेट क्रिकेट
ओए होए। दोस्तों, ये जो इसका है ना, इसमें आठ गेम है। लूडो भी है, चेस भी है, क्रिकेट भी है, ये सब गेम है, इसमें फुटबॉल भी है। है निश्चल? और दोस्तों, शाम का टाइम हो गया और मैं जा रहा हूँ अभी दूध ब्रेड लेने के लिए, क्योंकि निश्चल को शाम के टाइम में दूध ज़रूर चाहिए। तो अभी दुकान पे जा रहा हूँ, क्योंकि दूध दोस्तों चार बजे आ जाती है तो अभी चार बज गए तो मैं जा रहा हूँ दूध और ब्रेड लाने के लिए। निश्चल ने बोला स्पेशली कि ब्रेड लेके आने के लिए पापा, क्योंकि उसको दोस्तों सैंडविच खाना था, क्योंकि बाहर तो कहीं घूम नहीं पाया तो आज उसके लिए घर पे ही सैंडविच बना देंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए मैंने दूध और ब्रेड ले लिया है, अब मैं घर जा रहा हूँ, क्योंकि निश्चल बोला था पापा जल्दी आ जाना, क्योंकि दोस्तों उसको जल्दी से सैंडविच खाना है तो मैं फटाफट घर जा रहा हूँ। बस मेरे को दो ही सामान लेने थे, दूध और ब्रेड, बाकी सामान तो घर में है ही दोस्तों। और दोस्तों ये देखिए अभी चाय बनने वाली है, क्योंकि मैं दूध और ब्रेड लेके आ गया था। लेकिन दोस्तों जो हमारी मोहतरमा है ना, थोड़ी नाराज़ हो गई है। ये इसलिए नाराज़ हो गई है क्योंकि मैंने इसको मॉर्निंग में कह दिया था हमेशा एक जैसा हेयर स्टाइल रहता है, तो इसलिए ये देखिए इतनी नाराज़ हो गई है ना दोस्तों कसम से।
आपके बड़े पचास हेयर स्टाइल होते हैं ना।
तो अभी ना ये जब मैं कहीं गया हुआ था तो ये आज ना दूसरी हेयर स्टाइल बनाई है। ये देख ये देख सकते हैं दोस्तों क्या बात है, इसकी नई हेयर स्टाइल, क्या बात है।
अब मैं अपनी मर्ज़ी से बनाई आपके लिए नहीं
एक बार दिखा तो दे।
नहीं दिखा।
ये देखो दोस्तों बहुत गुस्से में अबे इतना गुस्सा मत किया करो।
हाँ रहने दो।
ये देखो दोस्तों बहुत गुस्से में,
अरे मैंने ये स्टाइल अपने लिए बनाई आपके लिए नहीं बनाई।
ये देखो बहुत गुस्से में मैंने इसको सुबह में बोल दिया था तो ऐसी हेयर स्टाइल में मत रहा कर, हमेशा एक जैसा हेयर स्टाइल। और दोस्तों ये देखिए निश्चल का ना अब सैंडविच खाने का मन नहीं है। अब ये अपनी मम्मी को बोल रहा है कि मम्मी सैंडविच मत बनाओ, घी को ब्रेड पे लगा दो और थोड़ा सा गर्म कर दो, मैं वही खाऊँगा। और दोस्तों चाय बन रहा है, लेकिन नाराज़ है, अभी मेरे से बात नहीं कर रही है। अबे बात तो कर ले मेरे से। ये देखो दोस्तों बोल नहीं रही है कुछ भी, बोले मैं चाय बना के दे दूँगी, ब्रेड गर्म करके दे दूँगी, लेकिन मैं बात नहीं करूँगी। और दोस्तों ये देखिए मेरी चाय ब्रेड आ गई है शाम की दोस्तों। तो मेरे को चाय ब्रेड बहुत ही अच्छे लगते हैं, लेकिन सालू गुस्सा थी, लेकिन दोस्तों अब ये मान गई है। अबे तू मान गई? देखो अभी भी नाराज़ है दोस्तों कसम से। अबे इतनी नाराज़ मत होया कर यार।
हाँ रहने दो।
और दोस्तों आज मैं रात में खाने में बनाने वाला हूँ दोस्तों देसी खाना। ये देख सकते हो आप, ये भुने हुए आलू है जिसे मैंने भुना था दोस्तों, और इसमें लहसुन और लाल मिर्च, यानी ये तीन रेसिपी से बनेगा ये आलू की चटनी दोस्तों। तो ये आज होने वाला रात का खाना, ये सालू की फरमाइश है दोस्तों, देसी खाना, मजा आने वाला कसम से दोस्तों। और दोस्तों ये देखिए सालू चटनी बना रही है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ये चटनी मिक्सी में नहीं बनता है, ये सिलबट्टे पे ही पीसा जाता है इस चटनी को। तो अभी लहसुन और लाल मिर्च को सिलबट्टे पे पीस रही है, फिर इसको आ, भुने हुए आलू को पीस के फिर इसके पेस्ट को उसमें मिला देगी। तो दोस्तों ये चटनी बन जाएगा। दोस्तों आज मजा आने वाला है कसम से। और दोस्तों ये देखिए ये चटनी बनके तैयार हो गई दोस्तों आलू की चटनी। दोस्तों बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है दोस्तों भुने हुए आलू की। और दोस्तों बहुत ही तीखी चटनी है दोस्तों, बहुत ही लाजवाब। और दोस्तों ये देखिए निश्चल को, ये बेड पे रजाई में बैठ के टीवी नहीं देख रहा है दोस्तों, ये यहाँ पे बैठ गया है। मैंने इसको बोला बेटा ठंडी लग जाएगी तो आराम से रजाई पे बैठ जा और फिर टीवी देख, लेकिन मान ही नहीं रहा है। निश्चल बैठ जा बेटा रजाई में।
नहीं।
ये देखो खांसी हो रही है ना तेरे को, ठंडी लग जाएगी, जल्दी से बैठ रजाई में।
हाँ, हल्के।
और दोस्तों ये देखिए निश्चल खाना खा रहा है। तो दोस्तों ये ब्रेड और दूध खा रहा है। तो दोस्तों जो ये जो चीज़ है ना, क्या बोलते हैं, जो चटनी मैंने बनाई थी वो निश्चल नहीं खाना चाहता है। बोला पापा वो तीखा चटनी है, मैं तीखा चटनी नहीं खाता, तो इसलिए दोस्तों ये दूध और ब्रेड खा रहा है। निश्चल तू खा ले चटनी थोड़ा सा।
नहीं।
क्यों नहीं? अरे खा ले निश्चल। ये देखो दोस्तों हंस रहा है, बोला पापा मैं नहीं खाऊंगा चटनी रोटी। और दोस्तों ये देखिए मेरी मोहतरमा अभी रोटी बना रही है दोस्तों, गर्मा गर्म रोटी बनने वाला है दोस्तों। और दोस्तों हम लोगों ने एक रोटी दूध में डाल के रख देते हैं ताकि निश्चल को अभी रात को 10 बजे फिर से भूख लग जाएगी तो वो खा लेगा। तो ये अभी सालू रोटी बना रही है। और दोस्तों देख सकते हो ना कितने ज़्यादा ठंडा हो रहा है और जो हमारे किचन के शीशे पे कितने ज़्यादा ओस जमा हो गया दोस्तों।
मैं खोलती भी नहीं उसको ठंड की वजह से।
दोस्तों बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है सच में। दोस्तों ये देखिए मेरा रात का खाना आ गया दोस्तों, गर्मा गर्म रोटी है जिसमें घी लगा हुआ है और दोस्तों ये आलू की चटनी और हरी मिर्च। कसम से दोस्तों आज मजा आने वाला है सच में। तो दोस्तों रात का खाना तो हम लोगों ने खा लिया, सालू ने भी खा लिया और निश्चल ने भी खा लिया। सालू को दोस्तों बहुत ही पसंद आई जो मैंने बनाई थी चटनी आलू की और रोटी, तो बहुत ज़्यादा पसंद आया। लेकिन निश्चल नहीं खाया दोस्तों क्योंकि उसको पसंद नहीं है चटनी। तो मज़ा आ गया दोस्तों आज देसी खाना खा के। तो दोस्तों ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर भी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, हेल्दी रहिए और हेल्दी खाइए। ओके thank दोस्तों।